Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज के प्लान एक मॉडर्न सिंगल स्टोरेज बिल्डिंग घर के बारे में है, जो 35 बाई 29 स्क्वायर फीट एरिया में स्थित 3 बेडरूम वाला एक शानदार घर है, जिस घर के फ्रंट साइड के डिजाइन बहुत ही खूबसूरत है और घर के लेफ्ट साइड में एक गैरेज रूम भी है। दोस्तों, ऐसे घर आप लोग भी बहुत ही कम लागत में बना सकते हैं। आज हम लोग इस घर के ड्राइंग, फाउंडेशन और सुपर स्ट्रक्चर के बारे में चर्चा करेंगे, जहां आप लोगों को एक घर बनाने के लिए बहुत सारे आइडियाज के बारे में बताएंगे। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिए। दोस्तों, घर के ड्राइंग में देख सकते हैं घर के 3 बेडरूम है। घर के इस जगह पर किचन रूम और किचन रूम के बगल में घर के बाथरूम है। घर के प्लेन में एक स्टेयरकेस रूम भी है और घर के बीचों बीच ड्राइंग रूम दिया गया है। घर के प्लेन में 21 कुलम से, जहां घर के रूमों के लिए 15 कुलम स्क्वायर साइज में और सभी कुलमों के साइज है 9 इंच बाई 9 इंच, जहां आप लोग 16 एम एम का 4 सरिया डाल सकते हैं और बाकी 6 कुलम घर के बारंदा और गैरेज रूम के लिए है, जहां आप लोग घर के कुलमों को ऐसे डिजाइन कर सकते हैं। और फाउंडेशन में सभी कुलमों के साइज है 9 इंच बाई 9 इंच। और इस बिल्डिंग घर के प्लिंथ हाइट है 3 फीट, जहां घर के प्लिंथ वॉल ब्रिक से बनाया गया है और प्लिंथ वॉल के ऊपर प्लिंथ बीम के साइज 9 इंच बाई 6 इंच दे सकते हैं। दोस्तों, अब हम जानेंगे घर के रूमों के बारे में। घर के सुपर स्ट्रक्चर में इस जगह पर एक बेडरूम है, जिस बेडरूम के साइज है 13 बाई 14 स्क्वायर फीट। घर के इस बेडरूम में आप लोग इस डोर से होते हुए अंदर जा सकते हैं, जिस बेडरूम के लिए 2 विंडो है। और इस बेडरूम के बगल में घर के दूसरा बेडरूम है, जिस रूम में आप लोग इस डोर से जा सकते हैं। घर के इस बेडरूम के साइज है 13 बाई 15 स्क्वायर फीट और इस बेडरूम के लिए 2 विंडोज दिया गया है। घर के और एक बेडरूम घर के इस कॉर्नर में है, जिस बेडरूम के साइज है 15 बाई 15 स्क्वायर फीट, जो स्क्वायर साइज में है। घर के सबसे बड़ा बेडरूम के लिए भी 2 विंडोज है और इस बेडरूम के लिए इस डोर को दिया गया है। और यहाँ पर 2 बेडरूम के बीच में घर के स्टेयरकेस रूम है, जहाँ घर के ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर जाने के लिए एक स्टेयरकेस दिया गया है। घर के स्टेयरकेस रूम के साइज है 7 बाई 10 स्क्वायर फीट और घर के बाथरूम घर के प्लेन में इस जगह पर है, जिसके साइज है 7 बाई 5 स्क्वायर फीट। घर के बाथरूम के लिए इस डोर को दिया गया है। घर के फ्रंट साइड के इस जगह पर है घर के किचन रूम, जिस रूम के साइज है 10 बाई 9 स्क्वायर फीट। घर के किचन रूम में आप लोग इस डोर से जा सकते हैं और किचन रूम के लिए भी 2 विंडो है। और घर के बीचों बीच है घर के ड्राइंग रूम। घर के ड्राइंग रूम के साइज है 12 बाई 12 स्क्वायर फीट। घर के ड्राइंग रूम में आप लोग इस डोर से होते हुए अंदर जा सकते हैं। और घर के लेफ्ट साइड में है घर के गैरेज रूम, जो 12 बाई 16 स्क्वायर फीट एरिया पर बनाया गया है। गैरेज रूम में आप लोग इसे वॉल और स्टील का रेलिंगों से ऐसे डिजाइन कर सकते हैं। दोस्तों, फ्रंट साइड में घर के stairs 12 by 7 square feet area पर स्थित है, जिसको आप लोग 2 कुलम के साथ ऐसे बना सकते हैं। और घर के स्टेयर्स के ऊपर स्लैब ऐसे डिजाइन किया गया है और स्टेयर्स के दोनों साइड में घर के बारांदा डिजाइनिंग कुलम और रूफिंग के साथ ऐसे बनाया गया है। बारांदा के रूफिंग के लिए आप लोग टीन शीट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और घर के दोनों बारांदा रेलिंग से भी डिजाइन किया गया है, जहां जाने के लिए गेट भी रखा गया है।
और घर के गैरेज रूम के रूफिंग के लिए आप लोग टीन शीट का यूज़ कर सकते हैं, जो खूबसूरत डिज़ाइन के साथ ऐसे बनाया गया है। और घर के रूमों के लिए रूफ आरसीसी का है, जिसके नॉर्मल थिकनेस पाँच से छह इंच देने चाहिए। और घर के स्लैब के लिए आप लोग टेन एम mm और एट एम mm का सरिया यूज़ कर सकते हैं। और इस घर के पेरापेट वॉल का हाइट है थ्री फीट सिक्स इंच।